Hello everyone, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस सेशन में। और आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं आपके एग्जाम ESIC deputy director की, और उसमें भी एक पर्टिकुलर सेक्शन Numerical Ability, और इसमें हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट MCQs जिनका ये पार्ट 5 होगा। इससे पहले 4 पार्ट आ चुके हैं, वो भी आप सबको जरूर देखने चाहिए। देखने के पीछे कारण ये है कि MCQs के थ्रू हम सारे कंसेप्ट डिस्कस करने की कोशिश करते हैं जो एग्जाम में आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं। सेशन में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। फ्री कंटेंट और नोटिफिकेशन के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो पहला क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन क्या है? Following question contains two equation as 1 and 2। You must solve both equation and determine the relationship between them and give answer as. दो इक्वेशन आपके पास, उनको सोल्व करना है और दिए गए ऑप्शंस के आधार पे आपको ये फैसला करना होगा कि कौन सा जो ऑप्शन है वो इन दोनों इक्वेशंस के हिसाब से अप्रोप्रिएट है। ठीक है, तो इक्वेशन 1 में क्या गिवन है हमें, x की power 5/3 divide by 8 that is equal to 4.5 divide by x की पावर 1/3। ये आपकी इक्वेशन 1 है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, और ये ध्यान रखिए a की पावर m into a की पावर n हमेशा इक्वल होता है a की पावर m plus n। ये सर्ड्स और इंडिसेज के रूल हैं। ठीक है, कि जब भी बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है। जैसे ही यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों का बेस सेम है x, तो पावर ऐड हो जाएगी 5/3 plus 1/3 that is equal to 8 into 4.5। ठीक है जी, तो अब देखो पावर ऊपर ऐड होगी तो x की पावर 6/3 हो गया, और इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो 36, तो x square is equal to 36, that means x is equal to होगा 6। ठीक है, अब इक्वेशन 2 की अगर मैं बात करूं तो क्या गिवन है, y into 221 that is equal to 17 into y square plus 42। ठीक है, अब यहां से y की वैल्यू अगर निकालें तो 17 से ये कैंसिल हो जाएगा, सबसे पहले 1 से जाएगा तो 51, फिर 3 से गया तो 13 into y that is equal to y square plus 42। ठीक है, अब इसको उधर ले जाएंगे राइट की तरफ तो y square minus 13y plus 42 is equal to 0 होगा हमारे पास, और यहाँ से y के दो रूट मिलेंगे हमें 6 और 7। सोल्व करने का तरीका आसान है, दो रूट बन जाएंगे 6y minus 7y plus 42, जैसे बचपन में सोल्व करते थे तो y into y minus 6 और y इधर से माइनस 7 कॉमन लेंगे तो y minus 6 बचेगा, तो दो रूट आगे y minus 6 और y minus 7 is equal to 0, तो y की वैल्यू यहाँ से 6 और 7 मिल जाएगी। जैसे ही दोनों वैल्यूज को कंपेयर करता हूँ, x 6 है और y 6 और 7 है, तो x जो होगा वो less than equal to y हो जाएगा, तो that means option fourth is the right answer. ठीक है, ऑप्शन फोर्थ जो होगा आपके क्वेश्चन का यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। क्लियर है सभी को? चलिए नेक्स्ट।
देखिए question number 2, following question contains two equation as 1 and 2। फिर से आपको दोनों इक्वेशंस में रिलेशन बनाना है। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या कह रही है कि x plus 2 factorial that is equal to x plus 1 factorial, और जो सेकंड इक्वेशन है उसके अंदर हमें गिवन है 2 into y factorial that is equal to y plus 1 factorial। ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे जो फैक्टोरियल नोटेशन होती है उसको सोल्व कैसे करते हैं। जैसे n factorial का मतलब होगा n से छोटी सारी कंटिन्यूस संख्याएं जितने भी होगी उन सबकी मल्टीप्लीकेशन टिल 1, और 0 फैक्टोरियल हमेशा 1 होता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। जैसे ही मैं यहाँ से x plus 2 factorial को सोल्व करता हूँ तो x plus 2 और फिर उसके बाद सारी संख्याओं की मल्टीप्लाई होगी, यानी मैं ये भी लिख सकता हूँ x plus 2 और x plus 1 factorial. जैसे 5 फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं 5 इंटू 4 फैक्टोरियल, उसका मतलब भी सेम ही होगा। अब यहाँ से राइट हैंड साइड की तरफ क्या है, x plus 1 factorial है, तो ये x plus 1 factorial दोनों तरफ से कैंसिल हो गया, तो x plus 2 that is equal to बच गया 1, तो x की वैल्यू जो होगी वो -1 होगी, क्योंकि 2 राइट हैंड साइड की तरफ आकर के माइनस हो जाएगा। अब अगर इक्वेशन 2 की बात करूं तो 2 इंटू वाई फैक्टोरियल है that is equal to y plus 1 factorial है, तो इसको लिख सकते हैं y plus 1 into y factorial. ठीक है, तो y factorial cancel हो गया, तो y plus 1 is equal to बच गया 2, तो जो y की वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, y plus 1 is equal to 2, तो y की वैल्यू हो जाएगी 2 माइनस 1 यानी 1, तो y is equal to आ गया 1। दोनों का कंपेयर करूं तो x जो है वो लेस देन क्या है, y है, तो that means जो ऑप्शन 2 होगा वो आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। क्लियर है सभी को? चलिए next question, what value should come in the place of question mark in the following number series. क्या वैल्यू आएगी? देखो पहली जो टर्म है वो 26 है, फिर 54 है, फिर 181 है, फिर 527 है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है, फिर 2596 है भाई। ठीक है, अब देखो क्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह पे। अब सबसे पहले जो लॉजिकल सीक्वेंस लगाने की जो हमारी सीरीज होती है, मतलब कैसे लॉजिक लगाते हैं, सबसे पहला जो लॉजिक लगाया जाता है वो स्क्वायर या क्यूब पे लगाया जाता है, बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी नजर नहीं आ रहा। दूसरा मल्टीप्लीकेशन या प्लस माइनस पे या डिवाइड प्लस माइनस पे ऐसा लॉजिक लगता है, वो भी नजर नहीं आ रहा। थर्ड नंबर पे हम स्टेप फॉर्म लगाते हैं। स्टेप फॉर्म का मतलब होता है दो दो जो टर्म होती है उनके बीच का डिफरेंस लेना है आपको। जैसे 26 और 54 का डिफरेंस 28 है, 54 और 181 का 127 है। अगर यहाँ से देखूं 7 माइनस 1 6, 12 में से 8 का 4, ये 346 है, और यहाँ भी कुछ ना कुछ डिफरेंस रहा होगा। तो क्या कोई लॉजिकल सीक्वेंस बन रही है? बट मुझे पता चल पा रहा है कि जो 28 होता है ये 3 का क्यूब प्लस 1 होता है, जैसे 127 होता है ये 5 का क्यूब प्लस 2 होता है। बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल आना लाजमी है कि आपको तो पता चल गया होगा कि ये कैसे सोल्व होगा, आपने तो हो सकता है पहले भी सोल्व किया हो, हमें एग्जाम में कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा प्रैक्टिस से। ये सारी चीज़ें हमने बहुत अच्छे से पढ़ाई हैं, कोर्स में भी पढ़ाई हैं, अगर आप उससे जुड़े हुए हैं तो ये सारी चीज़ें बताई गई हैं, और ये प्रैक्टिस जब आपकी होगी तो खुद ब खुद चीज़ें दिमाग में आना शुरू हो जाएंगी। लेकिन अगर करोगे ही नहीं कुछ भी, प्रैक्टिस नहीं होगी तो आप नहीं कर पाओगे कभी भी। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें दिमाग में नहीं लेके आनी। जैसे 346 है ये 7 का क्यूब प्लस 3 होता है। अब देखो एक सीक्वेंस बन रही है कि 3 5 7, तो यहाँ 9 का क्यूब होना चाहिए और +1 +2 +3 हो रहा है तो यहाँ +4 होना चाहिए। अब 9 का क्यूब होता है 729 प्लस 4 करोगे तो ये 733 बनेगा। मतलब इन दोनों टर्म का डिफरेंस 733 होगा। अगर सम कर दूं तो 27 और 33 60 होता है, तो ये 1260 बन गया। अब अगर इन दोनों का डिफरेंस लूं यहाँ पे तो ये बन रहा है आपका 1336 और that is equal to होता है 11 का क्यूब प्लस 5, क्योंकि 11 का क्यूब 1331 होता है, प्लस 5 करोगे तो 1336। ये पूरी एक लॉजिकल सीक्वेंस बन गई हमारी, ठीक है ना। तो जो राइट आंसर होगा यहाँ पे वो ऑप्शन फोर्थ होगा, 1260। क्लियर है सभी को? चलिए next question, find the remainder when 2 की पावर 49 is divisible by 7। अगर 2 की पावर 49 को डिवाइड कर दें 7 से तो रिमाइंडर क्या होगा ये हमें बताना है, ठीक है। अब 2 की पावर 49 का मतलब है कि 2 की मल्टीप्लाई हो रही है यहाँ पे, कितने टाइम मल्टीप्लाई हो रही है, 2 की मल्टीप्लाई हो रही है आपके 49 टाइम्स, तो 48 टाइम्स तक रही होगी, फिर 49 टाइम्स आया होगा, ठीक है, डिवाइड बाय 7। ये मैंने क्यों लिखा, इसके पीछे एक लॉजिक है। मैंने क्या किया कि 7 से डिवाइड करना 2 की पावर को 49 टाइम मल्टीप्लाई करके बहुत कठिन है, तो हमने क्या किया, पेयर बना लिए, जैसे 3 3 के पेयर बना लिए, 2 की पावर 3, तो 48 तक ये जो पेयर बनेंगे ये 16 पेयर बनेंगे, और ये जो 49 टाइम बचेगा इसको हमने एज it is लिख लिया 2 की पावर 1 और डिवाइड बाय 7। अब जो 2 की पावर 3 होता है ये 8 होता है, तो 8 की पावर 16 इंटू 2 की पावर 1 डिवाइड बाय 7, और जब मैं 8 को 7 से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर 1 बचेगा, तो 1 की पावर 16 होगा और इंटू 2 की पावर 1 होगा, तो 1 into 2 that is equal to 2, तो हमारा जो रिमाइंडर होगा ये भी 2 ही होगा, तो option 2 is the right answer. Clear है? और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसको सोल्व करने के, साइक्लिसिटी थ्योरम से कर सकते हो, ठीक है, फर्मेट्स थ्योरम से कर सकते हो, बहुत दुनिया जहान के तरीके हैं, बट इजी मेथड मुझे यही लगा, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है जी। चलिए next, in a competitive exam the number of pass student was 4 times the number of failed student, ठीक है। कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसके अंदर अगर मैं पास स्टूडेंट की बात करूं तो वो जो फेल स्टूडेंट है, जितने भी फेल स्टूडेंट है उसका 4 टाइम है। अगर फेल एक्स हुए तो जो पास हुए होंगे वो 4x हुए होंगे। If there had been 35 fewer appeared student and 9 more had failed, the ratio passed and failed student would have been 2:1. Then the total number of student appear for the examination. अब जो पास हुए हैं वो 4x है, ठीक है। अब उसने बोला कि 35 फेयर अपीयर्ड स्टूडेंट, अगर मैंने कहा कि वो 35 के 35 स्टूडेंट पास हो जाए, पास वाले थे जो कम अपीयर हुए हैं, ठीक है, तो 35 कम अपीयर हुए हैं, मान लीजिए वो सारे पास थे, तो पास स्टूडेंट कितने रह जाएंगे, 4x minus 35। But वो कह रहा है कि 9 मोर हैड फेल्ड, अगर 9 फेल हुए तो इसमें से 9 कम हो जाएंगे फिर, ठीक है, अगर 9 फेल भी हुए हैं तो वो 9 कम हो जाएंगे ना पास में से, ठीक है, लेकिन वो 9 किस में बढ़ जाएंगे जाकर के, वो फेल में तो बढ़ेंगे ही, ठीक है, तो फेल में वो बढ़ गए तो x plus 9 पास में से कम हो गए तो वो फेल में बढ़ेंगे। पहली बात तो हमने ले लिया कि जो 35 कम अपीयर्ड हुए हैं, वैसे तो जो टोटल अब इतने अपीयर होंगे 5x minus 35, ठीक है। लेकिन अगर मान के चलें कि वो सारे पास वाले हैं जो कम अपीयर हुए हैं तो 4x minus 35, लेकिन वो कह रहा है कि उसमें से 9 जो है वो फेल वाले हैं, तो इनमें से 9 कम हो गए फिर और, तो वो 9 किस में ऐड हो जाएंगे जाकर के फेल्ड वाले में ऐड हो जाएंगे, और यही रेशियो कितना बन जाएगा 2:1, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो 4x minus 44 that is equal to 2x plus 18, तो इधर आके 2x minus होगा और उधर जाके 18 ऐड होगा, 44 सॉरी, तो ये बन गया आपका 62, तो x की वैल्यू जो आ जाएगी वो 31 आ जाएगी, ठीक है। तो अब अगर यहाँ पुट कर दें, उसने बोला है कि the total number of student appeared for the exam, तो 4x plus x, तो 5x appear हुए थे, <clears throat> clear है ना, तो 5x appear हुए तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी 5 इंटू 31 यानी कि 155। तो ऑप्शन जो 1 होगा वो आपके क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्लियर है सभी को जी। चलिए नेक्स्ट, <clears throat> आप यहां से वैल्यू पुट करके भी चेक कर भी सकते हो, ठीक है। चलिए next, <clears throat> a boat can cover 42 kilometre upstream in 63 minutes, ठीक है। If the speed of the current is 3/7 of the boat in still water, then how much distance in kilometre can the boat cover downstream in 42 minutes, ठीक है। इसके लिए आपको थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कि जो अपस्ट्रीम होता है बोट का, अगर अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम दोनों की बात करें तो जो अपस्ट्रीम स्पीड आती है कभी भी और डाउनस्ट्रीम स्पीड आती है हमेशा boat in still water, boat in still water plus rate of current, ठीक है। ये होती है हमेशा कौन सी स्पीड हमारी डाउनस्ट्रीम। और अगर अपस्ट्रीम की बात करें तो ये होता है बोट इन स्टिल वाटर, मतलब अपस्ट्रीम का मतलब होता है अगेंस्ट the stream, ठीक है, क्या होता है अगेंस्ट the stream. और जो डाउनस्ट्रीम होता है, डाउनस्ट्रीम का मतलब होता है अलोंग the stream, इसलिए स्पीड हमेशा बढ़ जाती है, ऐड होता है। और अपस्ट्रीम का मतलब होता है अगेंस्ट the stream, इसलिए हमेशा कम होती है। तो boat in still water minus rate of current हो जाता है यहाँ पे, minus rate of current. Clear है, बात समझ में आई। तो यहाँ पे वो बोल रहा है कि जो अपस्ट्रीम स्ट्रीम है, अपस्ट्रीम जो स्पीड होगी वो कितनी होगी, 42 किलोमीटर कवर कर रही है 63 मिनट में। तो अपस्ट्रीम अगर स्पीड निकालनी है तो किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करें तो 63 मिनट के अंदर 42 कवर हो रहा है, तो मान 60 मिनट में कितना कवर होगा इंटू 60, तो ये 21 से कैंसिल हो गया 2, ये 3, 3 से कटेगा 20, तो उसकी जो स्पीड आ गई वो 40 किलोमीटर पर आवर, क्या अपस्ट्रीम स्पीड, ठीक है। अब वो कह रहा है कि the speed of current is, अब हमें पता है कि बोट और करंट की स्पीड का डिफरेंस ही तो यहाँ पे क्या होगा 40 होगा, क्योंकि अपस्ट्रीम 40 किलोमीटर आई है और boat in still water minus rate of current ही तो ये होता है। तो उसने कहा कि the speed of the current is 3/7 of the boat in still water, तो अगर बोट 7 है तो करंट की स्पीड कितनी होगी 3, तो जो अपस्ट्रीम होगा हमारे अकॉर्डिंग यहाँ से वो अपस्ट्रीम स्पीड कितनी हो जाएगी 7 माइनस 3 4, तो 4 की वैल्यू कितनी है 40, तो 1 की वैल्यू कितनी होगी 10। तो that mean boat की जो स्पीड है वो 70 किलोमीटर पर आवर है और जो करंट की स्पीड है वो 30 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है जी, यही तो आएगा। उसके बाद बोल रहा है कि then in how much time How much distance can the boat cover downstream in 42 minute. अब एक बात देखो, जो डाउनस्ट्रीम स्पीड आएगी हमारी वो कैसे आती है? डाउनस्ट्रीम स्पीड होती है हमारी क्या, boat in still water plus rate of current. तो 70 प्लस 30 कितना हो जाएगा, 100 किलोमीटर पर आवर। वो हमसे पूछ रहा है कि 42 मिनट में कितना कवर करेगा, तो 60 मिनट में कवर करती है 100 किलोमीटर, तो 42 में कवर करेगी इंटू 42, 6 से कैंसिल होगा तो 10, 6 से कैंसिल होगा तो 7, 0 से 0 कट गया, तो 42 मिनट में कितना कवर करेगी, 70 किलोमीटर। यही हमसे पूछा है, तो option first is the right answer. Clear है सभी को जी? थोड़ा सा बेसिक कंसेप्ट आपको पता हो उसके बाद क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, बट बेसिक पढ़ा हुआ होना चाहिए तभी फायदा होगा, तभी कंसेप्ट रिवाइज हो पाएगा। ठीक है, चलिए next. There are two circles of different radius such that the radius of smaller circle is 3/7 that of the larger circle। ठीक है, एक smaller circle है, मान लीजिए ये smaller circle है और ये आपका जो larger circle है। ठीक है, उसने कहा कि जो दोनों की रेडियस है, रेडियस में रेशियो कितना होगा भाई, the radius of the smaller circle is 3/7 of the larger circle। तो लार्जर सर्कल और स्मॉलर सर्कल की रेडियस में रेशियो कितना है, 3:7 है। ठीक है जी। और a square whose area equal to 3969 square centimetre has its side as thrice the radius of the larger circle. What is the circumference of the smaller circle. अब उसने बोला कि एक स्क्वायर है और इस स्क्वायर का जो एरिया है, स्क्वायर का एरिया कितना दिया हुआ है, 3969 स्क्वायर सेंटीमीटर। ठीक है जी। तो किसी भी स्क्वायर का जो एरिया होता है वो साइड का स्क्वायर होता है। ठीक है भाई, तो साइड का स्क्वायर किसके बराबर है, 3969 के। तो जो साइड होगी वो किसके इक्वल होगी, दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेंगे तो 63, क्योंकि जो 3969 होता है ये 63 का स्क्वायर होता है। अब मल्टीप्लाई करके देख लो। अब मैं यहाँ पे आपको स्क्वायर निकालना नहीं सिखाऊंगा, ये थोड़ी सी कैलकुलेशन है, बहुत सारे लेक्चर्स हमारे अवेलेबल है, वहां जाकर के आप देख सकते हो ये कैलकुलेशन से रिलेटेड। ठीक है, तो जो स्क्वायर की साइड आ गई हमारे पास वो 63 आ गई, बट उसने कहा कि जो लार्जर सर्कल है इसकी जो रेडियस है ये 3 जो साइड है, सॉरी स्क्वायर की जो साइड है वो लार्जर सर्कल की, स्क्वायर की जो साइड है, ये जो लार्जर सर्कल है, लार्जर सर्कल इसकी रेडियस का 3 टाइम्स है। ठीक है, इसकी रेडियस का 3 टाइम्स है। तो साइड कितनी है 63, तो जो रेडियस आएगी लार्जर सर्कल की वो कितनी आ जाएगी 21 सेंटीमीटर। तो लार्जर सर्कल की रेडियस आ गई 21 सेंटीमीटर और यहाँ हमारे पास 3:7 है दोनों की रेडियस का रेशियो, तो 7 की वैल्यू 21 होगा, किससे मल्टीप्लाई करें 3 से, सेम इधर से कर दो, तो जो स्मॉलर सर्कल की रेडियस आएगी वो 9 सेंटीमीटर आ जाएगी। और हमसे पूछा है कि what is the circumference of smaller circle, तो किसी भी सर्कल की जो सर्कमफ्रेंस होती है, सर्कमफ्रेंस that is 2 pi r। ठीक है, तो 2 इंटू पाई कितना होगा 22/7 और रेडियस यहाँ पे कितनी है 9। अब मल्टीप्लाई कर लो, 9 दूनी 18, 18 दूनी 36 और 3 39 बाई 7, तो 5 से जाएगा 7 5 35, फिर कितना बच गया हमारे पास 46, ठीक है, तो अप्रोक्सीमेट 47 होगी ये, अप्रोक्सीमेट 47। तो दिए गए ऑप्शन में अप्रोक्सीमेट 47 सिर्फ ऑप्शन 2 के अंदर है, ठीक है ना। तो 56 पॉइंट समथिंग पूरा आप कैलकुलेट करोगे तो उतना ही आने वाला है, ठीक है। आप करके मैं दिखा देता हूं, अगर 7 5 35 46 हो गया भाई, फिर 7 किससे जाएगा, 6 से, तो 7 6 जा 42 हो जाएगा, फिर कितना बचेगा 4, तो फिर 56.5 लगभग इतना ही होगा। तो that means option 2 is the right answer. Basic सिर्फ फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए थे, सर्कल का एरिया क्या होता है, स्क्वायर का एरिया क्या होता है, सर्कल की सरकमफ्रेंस क्या होती है, मुश्किल नहीं था क्वेश्चन, ठीक है। चलिए next, the unit digit in the this is, ठीक है भाई, एक हमारे पास वैल्यू है 264 की पावर 102 और प्लस 264 की पावर 103। हमें बताना है कि जब हम इसको सोल्व करेंगे तो यूनिट डिजिट क्या आएगा। आपको भी मालूम है कि 264 की पावर 102 लेना पॉसिबल नहीं है, तो यूनिट डिजिट का कुछ रूल होते हैं, ये कोर्स में हमने बहुत अच्छे से कवर किया है, बट यहाँ पे मैं बता देता हूँ। जब भी ये यूनिट डिजिट 4 हो, ठीक है, जब भी ये यूनिट डिजिट 4 हो, ठीक, तो आपको पावर को क्या करना होता है, 4 से डिवाइड करना होता है। 4 का एक सर्कल होता है, उसके पीछे का कारण अभी डिस्कस नहीं करेंगे, बस 4 से डिवाइड करिए। तो ये 4 हो गया, ठीक है भाई। यहां से यूनिट डिजिट उठा लो सिर्फ और 4 की पावर को 4 से डिवाइड करो और रिमाइंडर लेना है। जैसे ही 102 को 4 से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर 2 आएगा मेरे पास, ठीक है, तो आप उसकी पावर भी 2 ले लो, ठीक है। प्लस अब अगर यहां से देखूं तो 4 है, तो ये रूल होते हैं, जैसे यूनिट डिजिट में अगर 0 1 5 6 ये हो, इनकी पावर चाहे कुछ भी हो, जैसे मैंने कहा कि 255 की पावर 1 लाख समथिंग भी है, तो यूनिट डिजिट बताओ। यूनिट डिजिट का मतलब होता है लास्ट का डिजिट, इकाई का अंक, तो वो सेम ही रहता है, 0 1 5 6 की पावर कुछ भी ले लो सेम रहेगा। लेकिन जब 2 3 4 7 8 9 ये लोगे तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, पावर को 4 से डिवाइड करना पड़ेगा, जितना रिमाइंडर आए वो ले लेंगे, अगर 0 आई तो 4 लेना पड़ता है, ठीक है। अब यहां से देखो 103 को डिवाइड करूंगा तो 3 लेना पड़ेगा भाई। अब 4 की पावर 2 कितना होता है 16, तो लास्ट में 6 आ गया, प्लस 4 की पावर 3 कितना होता है 64, तो लास्ट में 4 आ गया भाई। और जब ऐड करूंगा तो 10, मतलब लास्ट में कितना आएगा, यूनिट डिजिट तो 0 ही आ रहा है ना, बाकी आगे कितना आ रहा है हमें कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमसे सिर्फ यूनिट डिजिट पूछा है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट होता है पूरा, ठीक है, और तो ये जरूर ध्यान में रखना है आपको, यूनिट डिजिट से अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए next, the HCF and product of two numbers are 15 and 6300 respectively, the number of possible pairs of the number is, ठीक है, कि ऐसे कितने पॉसिबल पेयर बन सकते हैं जिनका HCF तो 15 हो और जिनकी प्रोडक्ट कितनी हो 6300। मान लीजिए वो दो नंबर A और B है, ठीक है, तो जब भी हम नंबर निकालते हैं तो नंबर is equal to हमेशा नंबर जो होते हैं वो HCF के मल्टीपल होते हैं, क्योंकि HCF is the highest common factor. अगर वो दो नंबर A ratio B में लिए हमने तो एक नंबर 15A होगा भाई और दूसरा नंबर 15B होगा, क्योंकि उनका HCF 15 है। अब हमें बोला गया है कि दोनों नंबर्स की जो प्रोडक्ट है, हमने नंबर निकाल लिए 15A 15B, दोनों नंबर की जो प्रोडक्ट है वो 6300 के इक्वल है। तो यहां से अगर A into B की बात करूं तो 6300 को डिवाइड करेंगे 15 इंटू 15 से, तो 15 से गया, 15 चौके 60, फिर कितना बच गया हमारे पास 3, 30 हो गया, 15 दूनी 30, 0, फिर ये 15 से जाएगा, तो 15 से जब जाएगा तो ये 15 दूनी 30 और 15 फिर कितना बच गया भाई 12 बच गया, 15 अट्ठे 120, तो ए गुणा B that is equal to आ गया 28। ठीक है, अब ये ए इंटू बी 28 कब कब पॉसिबल होता है यही हमने देखना है। तो ए की वैल्यू 1 हो, बी की वैल्यू 28 हो तब पॉसिबल होता है, या ए 2 हो बी 14 हो तब पॉसिबल होता है, या ए आपका 4 हो बी 7 हो तब पॉसिबल होता है, और किसी केस में पॉसिबल नहीं होता। रिपीटेड नंबर हम कभी भी नहीं लेते। आप ये मत सोचो कि ए को 28 ले सकते हैं बी को 1, रिपीटेड नहीं लेते क्योंकि उसने ये नहीं बोला कि नंबर आगे पीछे हैं या ए बड़ा है या बी बड़ा है, कोई ऐसी कंडीशन नहीं है। और दूसरा कटने वाले पेयर नहीं लेते हम कभी भी, तो 2 और 14 भी नहीं लेंगे। कटने वाले पेयर क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि जैसे ही मैं 2 और 14 में अगर 15 से मल्टीप्लाई करूं ये 30 हो गया और ये 300, 15 कम 15, 15 चौके 60, ये 210 हो गया, तो इनका जो HCF है वो 30 बन जाएगा। ठीक है, इसलिए कभी भी जो सिंप्लीफाई हो जाते हैं पेयर वो नहीं लेते। तो यहाँ से दो पेयर सही होंगे, एक तो ए और बी हो सकता है 1 और 28, एक हो सकता है 4 और 7। इनको 15 से मल्टीप्लाई करके नंबर निकाल दो, बट हमसे यहाँ पेयर ही पूछा था इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। तो ध्यान रखना कटने वाले पेयर कभी भी नहीं लिए जाते। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन हमेशा की तरह जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर देना है। ठीक है, चलिए thank you very much, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया सेशन से जुड़ने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इसी जोश और उत्साह के साथ। Thank you very much. आपकी कोई भी क्वेरी है तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं सुबह 10 से शाम के 7 बजे तक, या 24/7 आप हमें कभी भी मेल कर सकते हैं, या कोर्सेज की अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।